हेलो फ्रेंड्स, तो ये कहानी एक शैफर्ड लड़की और उसके डॉक की, जिनकी वैली में सीजन का चेंज वो नाचानक से बंद हो जाता है, वो इस नेचर की सैकिल को दुबारा शुरू करना चाहती थी, जिसके लिए उसे सामना करना था ओल्ड स्पिरिट्स का, जो पहार हजारों बेले हैं, लेकिन वो सभी ठंड के कारण जमी पड़ी हैं, तब ही एक बोन के गिरने से चायम चमकने लगती है, और उससी एक अजीब सा साउन निकलने लगता है, आगे हम उस हीली एरिया को देखते हैं, जो उपर से एक्तम हरा-भरा था, वहार तरफ सनलाइट फ फैमली से है, और फिलाल अपने डोग के साथ नीचे वैली की और जा रही है, वो वैली जहां ओल्ड स्पिरिट्स का बसेरा है, जिनकी वज़ा से जीवन चक्र थम गया है, और स्प्रिंग को किसी भी तरहीं से दोबारा शुरू करना होगा, वो अपने डोग को कुछ खाने को देती है, क्योंकि वो जानती थी कि उनका ये सफर लंबा होने वाला है, और ना जाने इस मिशन में उने कितना टाइम लगेगा, उसे शायद थोड़ा डर लग रहा था, पर फिर वो अपनी स्टिक पर लगे उस पत्ते को देखती है, और हिम्मत करके वैली के और आगे ब कारण हुआ है, जिसका असरब उसे भी फिल होने लगा था, तब ही उसे अपने डोग की आवाज आती है, जो अचानक से थोड़ा एकसाइटिड हो गया था, और बागता हुआ सामने रखी एक चिटान के पास चला जाता है, जो दिखने में स्प्रिंग के स्टिक के जैसा है और इससे एक अलग सी चमप निकल रही थी, फिर वो पत्थर से जुड़ी एक बेल को खीशने लगता है, जिससे पत्थर से एक रोशनी निकलने लगती है, स्प्रिंग देखती है कि उस पर कुछ हजीब से निशान बने हुए हैं, और वो समझ जाती है कि यही वो मैजिकल जिससे कि उन और स्पिर्ड्स को समन किया जा सकता है, उसके माइन में हजारों सवाल थे, लेकिन वो किसी तरह हिम्मत जुटाती है, और पूरी ताकत से अपने स्टिक को उस पत्थर पर दे मारती है, इससे एक सबर दस सौन निकलता है, जिसकी अवास पूरे जंगल में वो एक पेड़ की जड़को हिलते हुए देखती है, जो अचानक से मूव करने लगी थी, और पता चलता है कि ये तो स्पिरिट का पैर है, जो दिखने में किसी पेड़ के तने के जैसा है, स्पिरिट खुट को अनफ्रीज करती है, और बादलों से निकल का सिधा लगे हैं, जैसा कि हमने मूवी के शुरू में देखे थे, स्पिरिंग जानती है कि स्पिरिट की लीडर है, और जुख कर उसका पैलकम करती है, वो लीडर भी जुख कर उसे रिस्पॉन करती है, वो समझ गई थी कि स्पिरिंग यहां क्यों आई है, और अपने एंटीना से उसकी स्टिक पर एक मूजिक नोट बजाती है, स्पिरिंग को उसके क्लैन ने सिखा कर बेजा था कि जवाब में उसे इस मूजिक नोट को कम्पलीट करना होगा, वो ऐसा ही करती है, और एक खास पैटन में अपनी स्टिक से उसके अंटीना पर हिट करने लगती है, स्पिरि को जोर से जमीन पर पटकती है जिससे एक बहुत तेज साउंड निकलता है इसका असर जंगल में छुपी उन बाकी स्पिरिट्स पर भी पड़ता है और एक के करकी वो सभी एक्टिव होने लगती है जो सालों से इस ठंड और अंधकार में जमी पड़ी थी और उन्हें इस चै स्पिरिंग के पास आगी रहा था स्पिरिंग पेड़ से तो किसी तरह बच गई थी पर इससे वो स्टिक उसके हाथ से छूट जाती है स्टिक पर लगा चैम निकलकर नीचे लुड़कने लगता है जो सीधा सामने बनी एक खाय के और जा रहा था इससे वो स्पिरिट्स एक इक्रेसिव हो जाती हैं और उस चैम के पीछे जाने लिगती हैं कियो कि वो उस्की चमुक और साउंड से ट्रैक्ट होती थी प्रम को दिखिया को पकने उसके पीछे भाबता है और स्पिरिंग भी उसकी मदद करने जाती है डोगन स्पिरिट्स से बच्चता हूँआ आगे किरपाई वो डोग उचल कर उसे पकड़ लेता है और एक चक्तान से टकरा के घायल हो जाता है स्प्रिंग जानती थी कि स्पिरिट चैम के वश से बाहर आ चुकी है और वो ज़रूर उसे नश्ट करने की कोशिश करेंगी होता भी बिलकुल ऐसा ही है वो स्पिरिट उस चैम को कुचलने की कोशिश करती है लेकिन उससे पहले स्प्रिंग वहाँ पहुँच चुकी थी उसने उस चैम को उठाकर अपनी स्टिक में लगा लिया था जिससे वो फिर से चमकने लगता है और स्पिरिट तो बारह से उसके वश में आ जाती है स्प्रिंग उसके पैर को वापस पुश करती है और देखती है कि उसके स्टिक पर अफ लार खिलने लगे है तब यूसे अपने डोग का ध्यान आता है जो उसे कहीं नजर नहीं आ रहा पर जल्दी ही वो उसे देख लेती है जो स्पिरिट के पैर को काटने की कोशिश कर रहा है और ये देखकर स्प्रिंग रिलैक्स फिल करती है फिर वो स्टिक को एक बार फिर पटकती है मानो स्पिरिट्स को वैली से बाहर जाने को कह रही हो और स्पिरिट्स भी उसकी बात मानकर मूव करने लगती है जल्दी ही स्प्रिंग उने वैली से पाहर ले आती है जिनके साथ वो क्लाउट्स भी है और इससे वैली का वैदर बदल जाता है सालो बाद माज सनलाइट पड़ी थी जिससे सारी आइस बिगलने लगी है वो वैली एक बार फिर हरी बरी हो जाती है और लाइफ साइकल फिर से शुरू हो जाता है स्प्रिंग अपनी इस काम्याबी से बहुत खुछ थी लेकिन अभी भी उसे एक आखरी काम पुरा करना था वो उस चाइम को अपनी स्टिक से बहा निकालती है और उसे पास ही बनी एक हिल पर डांग देती है जहां पहले से ही वैसी हजारो चाइम्स बंदी थी एंड सीम में समझ आता है कि उससे पहले भी ऐसा कहीं लोग कर चुके हैं जिसका मतलब कि ये एक रैकरिंग प्रोसेस है और इसी के साथ हमारी ये मूवी खत्म हो जाती है तो दोस्तों अगर आप कोई मूवी पसंद आई हो तो प्लीज हमें लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्यू